हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SSC TECH ZONE के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में दो से तीन कंपनीज की डायरेक्ट recruitment जो पोस्ट की गई उसके बारे में देखेंगे, कौन कौन एलिजिबल है, कैसे अप्लाई करना है, पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसी तरह के जॉब अपडेट्स आपको मिलते रहते हैं। वो स्पेशलिटी प्राइवेट लिमिटेड की तरफ से डायरेक्ट recruitment पोस्ट की गई है। कौन कौन सी पोजीशंस और क्या क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस रहेगा पूरा वीडियो में देखेंगे, तो वीडियो अंत तक बने रहिएगा। इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियर की रिक्वायरमेंट है और इंस्ट्रूमेंटेशन टेक्नीशियन की। एजुकेशन की बात करेंगे तो बी बीटेक या आपके पास डिप्लोमा इंस्ट्रूमेंटेशन में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकेंगे। चार से पाँच साल का रिलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको। P L C, SCADA, D C S, Siemens and Yokogawa का नॉलेज होना चाहिए। Trouble shooting of all type of field instrumentation, P T T T, L T, F T, control valves, इन सब का नॉलेज होना चाहिए। Knowledge of I S O documentation, work history, card breakdown, record and P M calibration work का नॉलेज होना चाहिए। शिफ्टिंग प्रॉब्लम हैंडलिंग स्किल भी होनी चाहिए आपके पास। ये इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियर के लिए। इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन के लिए ITI इंस्ट्रूमेंटेशन या इलेक्ट्रीशियन में तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकेंगे। इसके लिए तीन से पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। नॉलेज आपके पास सेम होना चाहिए जो पिछले बात कर चुके हैं। जो भी कैंडिडेट रिलेवेंट क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस रखते हैं उन्हें अपना रिज्यूम रिलेवेंट डॉक्यूमेंट के साथ H R dot Solapur at the rate O C S P L dot com पर मेल करना होगा। लोकेशन आपका सोलापुर महाराष्ट्र रहने वाला है। डायरेक्टली आपको अप्लाई करना है। अगर किसी भी तरह की क्वेरी है तो कमेंट ज़रूर करें। नेक्स्ट है हिंद सोलर लाइटिंग लिव्स, इन्होंने डायरेक्ट recruitment पोस्ट की है। इंजीनियर रुद्रपुर उत्तराखंड के लिए चार से पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए solar operation and maintenance. Technician Punjab के लिए दो से तीन साल का experience solar operation maintenance. Assistant manager Delhi तीन से चार साल का experience solar rooftop asset management का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इंजीनियर के कोलकाता के लिए एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए रूफटॉप ऑपरेशन मेंटेनेंस में। मार्केटिंग के लिए फाइव ईयर अबाव एक्सपीरियंस होना चाहिए। मॉडल क्वालिटी ऑडिट में एक्सपर्टीज़ होनी चाहिए आपके पास, तब आपके लिए इसके लिए अप्लाई कर सकेंगे। जो भी कैंडिडेट रिलेवेंट क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस रखते हैं उन्हें अपना resume H R at the rate Hind solar dot in पर मेल करना होगा। दोस्तों, ये सब टेक्निकल भर्ती है तो आपके पास रिलेवेंट Diploma Engineering है तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी है तो कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।